हेलो traders, I hope आज का दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतरीन बीता होगा, क्योंकि आज मैक्सिमम intraday stocks में हम लोगों को एंट्री लेने का मौका मिला है और सारे के सारे intraday stocks के अंदर हमारे टारगेट्स बहुत ही सक्सेसफुली अचीव हुए हैं बिना एक भी स्टॉप लॉस को हिट किए हुए। तो चलिए ट्रेडर्स, हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग उन्हीं स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday स्टॉक था हिंदुस्तान यूनिलीवर और इसके अंदर आज हम लोग को बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और फिर ये बहुत ही ईजिली हमारे टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। आज के लिए मेरा दूसरा intraday स्टॉक था सिप्ला। सिप्ला के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि अगर फर्स्ट 15 मिनट का हाई डबल वन सिक्स टू के आसपास में रहता है तो उसके ब्रेकआउट आने के बाद में हम लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। और जितने भी लोगों ने कल के वीडियो को बहुत ही ज्यादा ध्यान से सुना होगा उन लोगों ने डेफिनेटली सिप्ला के अंदर भी एक बेहतरीन प्रॉफिट जनरेट किया होगा। और ट्रेडर्स इसके ऊपर मैंने आप लोगों के साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर एक पोल भी क्रिएट किया था जिसके अंदर लगभग 36% लोगों ने ये कहा कि उन्होंने सिप्ला के अंदर ट्रेड लिया था और ये रिजल्ट देख करके मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। तो जितने भी लोगों ने आज सिप्ला के अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था वो लोग नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था यूपीएल। यूपीएल के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि इसके अंदर हम लोग लार्जर टाइम फ्रेम पर एनालिसिस कर रहे हैं। ब्रेकआउट आने के बाद हम लोग हायर टारगेट्स प्लान कर सकते हैं। ब्रेकआउट तो हम लोग को डेफिनेटली देखने के लिए मिला, लेकिन जितना टारगेट हम लोग इसके अंदर एक्सपेक्ट कर रहे थे वो चीज यहाँ पर नहीं देखने के लिए मिली है। लेकिन जितने भी लोगों ने इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया होगा I hope उन लोगों ने एक बेहतरीन प्रॉफिट इसके अंदर भी जनरेट किया होगा। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था बलरामपुर चीनी। इसको ट्रेडर्स मैंने कल आप लोगों के साथ सेलिंग साइड के लिए शेयर किया था और आज इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन लगभग एक बजे के आसपास में देखने के लिए मिला है और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था भारत फोर्ज। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को मॉर्निंग सेशन में एक बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला, फिर ये बहुत ही अच्छी तरह से रीटेस्टिंग लिया और उसके बाद ये अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। हालांकि उसके बाद ये पूरे दिन कंसोलिडेशन मोड में चला गया। तो I hope आप लोगों ने इसके अंदर भी एक बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। आज के लिए मेरा अगला intraday स्टॉक था टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि अगर ये जोन को ये ब्रेक करता है तो एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। सिमिलर सा एक्शन हम लोग को देखने के लिए भी मिला है, लेकिन मैक्सिमम लोगों ने इसके अंदर कोई भी ट्रेड को आज इनिशिएट नहीं किया होगा क्योंकि फर्स्ट फाइव मिनट में ही इसके अंदर एक शानदार रैली आ चुका था। मेरा अगला intraday स्टॉक था टेक महिंद्रा और टेक महिंद्रा के अंदर ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और एग्जैक्टली हमारा जो फर्स्ट टारगेट था वन टू थ्री एट का, उसी के आसपास में आप लोग देख सकते हैं कि ये बार बार जाकर के रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। इसके बारे में मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही आज अपडेट भी दे दिया था कि जितने भी लोगों ने टेक महिंद्रा के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया हुआ है वो लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके one double two nine point five पर कर सकते हैं और उसके बाद टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं। और then after इसके अंदर हम लोग को एक बहुत ही शानदार intraday मूव कैप्चर करने का मौका मिला है। मेरा अगला intraday स्टॉक था टाइटन। टाइटन के अंदर ट्रेडर्स आज हम लोग को हल्का सा गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिला था। उसके बाद ये लगातार 3280 के आसपास में जाकर के रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, जिसके ब्रेकआउट आने पर हम लोग को इसके अंदर ट्रेड को इनिशिएट करना था। हम लोग देख सकते हैं कि एक सुंदर सा ब्रेकआउट आया, फिर ये अपने इसी लेवल को रीटेस्ट किया और उसके बाद बहुत ही इजीली ये अपने टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था रेली गियर। रेली गियर के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि आज एक गैप अप ओपनिंग हुआ था, उसके बाद यहाँ पर एक बाइंग साइड का ट्रेड भी जनरेट होते हुए नजर आया था। लेकिन इसके बारे में मैंने आप लोगों को प्रॉपर अपने टेलीग्राम चैनल पर बता दिया था कि जितने भी लोग रेली गियर के अंदर है वो लोग इससे एग्जिट हो सकते हैं, या फिर इसके अंदर हमारा दो रुपए का स्टॉप लॉस था उसको ट्रेल करके आप लोग सिर्फ फिफ्टी पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस रख सकते हैं, क्योंकि ट्रेडर्स रेली गियर के अंदर बाइंग साइड के लिए उतना अच्छा मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा था, साथ ही में बाइंग साइड में वॉल्यूम्स भी कम था। तो I hope आप लोगों ने इस अपडेट का भरपूर फायदा उठाया होगा। और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि रेली गियर के अंदर हम लोग को सेलिंग साइड में ट्रेड लेने का मौका मिला और सेलिंग साइड में ये अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। और आज के लिए ट्रेडर्स एकमात्र इंट्राडे स्टॉक जिसके अंदर हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिला वो था आईईएक्स। इसके अंदर हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट आज देखने के लिए नहीं मिला है। तो कल के यूट्यूब intraday analysis वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ 10 इंट्राडे स्टॉक का एनालिसिस शेयर किया था, जिसमें से 9 में आज हम लोग अपने एंट्री को प्लान कर सकते थे और सबके अंदर हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है बिना एक भी स्टॉप लॉस को हिट किए हुए। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो भी पसंद आ रही होगी। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप लोगों से इस तरह के एनालिसिस मिस ना हो पाए। इसके साथ साथ अगर आप लोग चाहे तो मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों को इंट्राडे अपडेट साथ ही में लाइव मार्केट में कुछ intraday analysis भी प्रोवाइड करता हूँ, जैसे कि आज ब्रिटानिया का एनालिसिस मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किया था, जिसके अंदर ब्रेकआउट आने पर एक बहुत ही शानदार मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिला। और इसके साथ साथ ट्रेडर्स मैंने आप लोगों के साथ एजुकेशनल पर्पस के लिए आज कंटेनर कॉर्प का भी चार्ट एनालिसिस शेयर किया था, इसके अंदर ब्रेकडाउन आने पर। और इसके अंदर मैंने आप लोगों को क्लियरली बताया था कि 700 का जो लेवल है वो इसके लिए एज अ क्रूशियल सपोर्ट का काम कर सकता है। और हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन आने के बाद ये एग्जैक्टली 700 के आसपास में जाकर के सपोर्ट लिया, फिर ये अपने इसी ट्रेंड लाइन को रीटेस्ट करने के लिए आया और फिर एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल इसके अंदर भी हम लोग को देखने के लिए मिला है। I hope आप लोगों को इससे जरूर कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिला होगा। तो आप लोग ट्रेडर्स नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आज आप लोगों ने कौन कौन से इंट्राडे स्टॉक के अंदर ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक रहेगा बैंक ऑफ बड़ौदा। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो स्टॉक है वो अपने बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट के आसपास में आकर के ट्रेड कर रहा है। ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा अपोलो टायर्स। अपोलो टायर्स के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो एनालिसिस है वो वन आवर के टाइम फ्रेम पर है और ये जो ट्रेंड लाइन है वो बहुत ही ज्यादा दिन से, यानी कि लगभग पिछले दो महीने से इसके लिए एज ए रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। बार बार ये जो स्टॉक है वो अपने इसी रेजिस्टेंस को ब्रेक करने का ट्राई भी कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को सक्सेसफुल ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो अपोलो टायर्स के अंदर हम लोग एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा हिंडाल्को। हिंडाल्को के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए एज ए क्रूशियल रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। साथ ही में ट्रेडर्स अगर हम लोग इसको डिटेल्ड एनालिसिस करें थोड़े से लोअर टाइम फ्रेम में तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 5 मिनट के टाइम फ्रेम में एक बहुत ही सुंदर सा बुलिश पेनेंट पैटर्न हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छे खासे बाइंग स्ट्रेंथ के बाद ये खुद को बहुत ही अच्छी तरह से इस ट्रायंगल पैटर्न में कंसोलिडेट कर चुका है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग हिंडाल्को के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। हालांकि अगर कल ये नीचे में आकर के अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है तो सेलिंग साइड में भी हम लोग को एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन चूंकि यहाँ पर ये बुलिश पेनेंट पैटर्न फॉर्म किए हुए हैं इसीलिए हम लोग सेलिंग साइड के लिए इसको इग्नोर करके चलेंगे। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा हैवेल्स। हैवेल्स के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगुलर पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक जो है वो इसके अंदर बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर चुका है और बहुत ही अच्छी तरह से ये अपने दोनों ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट देते हुए भी नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो फिर एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग सेलिंग साइड में इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स अगर कल ये फिर से यहीं पर से एक अच्छा खासा हम लोग को बाइंग स्ट्रेंथ दिखाता है और फर्स्ट 15 मिनट में इसका हाई 1398 के आसपास में रहता है तो उसके ब्रेकआउट आने के बाद हम लोग बाइंग साइड में भी इसके अंदर ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। जैसे कि आज हम लोगों ने सिप्ला के अंदर अपने ट्रेड को प्लान किया था, तो इस बात को जरूर आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगर यहाँ पर ब्रेकआउट आता है तो फिर इजिली ये 1404 और 1410 तक के टारगेट को अचीव कर सकता है। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा एसबीआई कार्ड। एसबीआई कार्ड के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये भी अपने बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस जोन को बार बार ब्रेक करने का ट्राई कर रहा है। आज ही हम लोग देख सकते हैं कि लगभग तीन बार ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने का ट्राई किया है। स्टॉक के अंदर हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा मोमेंटम ऑलरेडी आ चुका है, उसके बाद यहाँ पर कंसोलिडेशन भी हो चुका है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एसबीआई कार्ड के अंदर भी हम लोग एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा सन फार्मा। सन फार्मा के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि 30 मिनट के टाइम फ्रेम पर हमारी एनालिसिस है और ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही क्रूशियल रोल कल प्ले कर सकता है। इसके ब्रेकडाउन आने पर हम लोग सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट करेंगे, लेकिन अभी ये अपने इस ट्रेंड लाइन से थोड़ा सा दूर है तो इसीलिए सेलिंग साइड से ज्यादा चांसेस है कि हम लोग को इसके अंदर बाइंग साइड में ट्रेड देखने का मौका मिले। अगर कल फार्मा सेक्टर के अंदर हम लोग को एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिलता है और अगर कल ये डबल वन थ्री फोर के लेवल को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली फिर हम लोग को एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव इसके अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए इसके अंदर दोनों साइड का इंट्राडे लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा एचसीएल टेक। एचसीएल टेक के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही सुंदर सा यहाँ पर कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि स्टॉक के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेशन भी हो चुका है और आज हम लोग देख सकते हैं कि लास्ट के हाफ intraday सेशन में इसके अंदर कंटिन्यूअस हम लोग को सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया है। तो अगर यही मोमेंटम कल भी कंटिन्यू रहता है और ये अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा intraday फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये भी खुद को बहुत ही अच्छी तरह से इस पेनेंट पैटर्न के बीच में कंसोलिडेट कर चुका है। ऐसे में कल इसके अंदर आइदर साइड में हम लोग को ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन दोनों देखने के लिए मिल सकता है। अगर कल ये अपनी इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग बाई साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर कल इसके अंदर सेलिंग प्रेशर नजर आता है और ये नीचे में आकर के अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग सेल साइड के भी ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसीलिए इसके अंदर भी दोनों साइड का लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। मेरा अगला intraday स्टॉक रहेगा ओएनजीसी। ओएनजीसी के अंदर भी ट्रेडर्स बहुत ही अच्छी एनालिसिस निकल करके सामने आ रही है। हम लोग देख सकते हैं कि आज पूरे दिन ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करने का ट्राई कर रहा था। साथ ही में यहाँ पर ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए एज अ क्रूशियल रेजिस्टेंस का रोल प्ले कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर इसके अंदर एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिलता है तो फिर इसके अंदर भी हम लोग एक अच्छा खासा intraday मोमेंटम कैच आउट कर सकते हैं। इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए मेरा आखिरी intraday स्टॉक रहेगा L N T. L N T के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक बहुत ही खूबसूरत सा पैटर्न हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। अगर कल ये अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली हम लोग सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर कल मार्केट के अंदर एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिलता है और ये अपसाइड में आकर के अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो बाइंग साइड में भी एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी इसके अंदर क्रिएट हो सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग इन सारे intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर कहीं पर भी मैं अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करता हूँ या फिर कोई अदर intraday स्टॉक के अंदर मुझे कोई भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट होते हुए नजर आएगा तो उसकी एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ यहीं पर शेयर करूंगा। लिंक आप लोगों को इसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसी के साथ ट्रेडर्स हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। I hope आप लोगों को मेरी जो एनालिसिस है वो पसंद आई होगी। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजिएगा। धन्यवाद।